अभी हमारे हाथ में एक फॉर्म देख रहे हैं आप, ये सिर्फ महज एक फॉर्म नहीं है। बिहार में जो अभी सर्वे चल रहा है, जमीन का सर्वे, उस सर्वे का ये बैकबोन है। रीढ़ का हड्डी जैसे शरीर के लिए जरूरी है, वही ये जरूरत है जमीन सर्वे के लिए। ये है फॉर्म प्रपत्र टू, इसका नाम प्रपत्र टू है। आपको बताते चले कि दो ही फॉर्म जो है पूरे जमीन सर्वे का रीढ़ का हड्डी है। अगर वो दोनों फॉर्म भरने में आपने गलती कर दिया तो आपको अपने जमीन से हाथ धोना पड़ सकता है, आपके जमीन में उलटफेर हो सकता है। तो ये पहला फॉर्म है प्रपत्र टू, और एक आता है प्रपत्र थ्री, जो वंशावली फॉर्म के नाम से भी जाना जाता है। इस दो फॉर्म को आप अच्छे से भरिए या किसी से भरा लीजिए या अच्छे से इस फॉर्म के बारे में आप समझ जाइए। अगर प्रपत्र टू और प्रपत्र थ्री वंशावली दोनों फॉर्म को अच्छे से आप भरकर जमा कर देते हैं तो आपके जमीन के साथ कोई खेला नहीं कर पाएगा, ये मेरी गारंटी है। तो चलिए आज के वीडियो में हम आपको प्रपत्र टू भरना सिखाएंगे। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे मौजा क्या है, राजस्व ग्राम क्या है, चौहद्दी क्या है, रकबा खाता, खेसरा, रैयत क्या है, हिस्सेदार क्या है, अंश क्या है, ये सारा चीज इस फॉर्म में पूछा गया है, जो मैं आपको वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। अगले वीडियो में बताऊंगा वंशावली के फॉर्म आप कैसे भरेंगे। बस ये दोनों फॉर्म भरिए और आपका समझिए जमीन का सर्वे हो गया। तो बिना देर किए, बिना गलती के चलिए हम प्रपत्र टू भरना सीखेंगे। देखते हैं आगे क्या होता है। हेलो दोस्तों, मैं आज आपको बताऊंगा अभी जो जमीन का सर्वे पूरे बिहार में चल रहा है उसका सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्म ये प्रपत्र टू माना जाता है। ये जो प्रपत्र टू है इसी पर निर्भर करता है कि आपका सर्वे गलत होगा या सही होगा। जमीन का सारा डिटेल इसी प्रपत्र टू को भरकर दिया जाता है। इसलिए आप जब भी ऑनलाइन <clears throat> आप जब भी ये फॉर्म भरें तो किसी अच्छे लोगों से भरवाएं या खुद से भरें तो बारीकी से भरें, क्योंकि यही फॉर्म अगर गलत हो जाएगा तो आपका सर्वे कराया नहीं कराया सब बराबर हो जाएगा। <clears throat> इसलिए इस फॉर्म को हम बारीकी से समझाएंगे और ज्यादा समय भी नहीं लेंगे। हम हर एक वीडियो में आपको अच्छे से बताते भी हैं और हम समय भी ज्यादा नहीं लेते हैं। चलते हैं वीडियो के साथ आपको लेकर। सबसे पहला ऑप्शन में इसमें देखिए क्या है, राजस्व ग्राम। ये राजस्व ग्राम जो है, पहले आजकल जो फॉर्म भरने बता रहा है ना प्रपत्र टू, मैंने देखा कि कई लोग ऐसे हैं जिसको खुद ज्ञान नहीं है मौजा किसको कहते हैं, हल्का किसको कहते हैं, वो सब प्रपत्र टू भरने के लिए बता रहा है। तो हमको लगा कि क्यों ना भाई हम सही सही फॉर्म भरना आपको कम समय में बता दें। हम जो भी फॉर्म भरते हैं या कोई भी सूचना लाते हैं तो हम उससे संबंधित अधिकारी का इंटरव्यू करते हैं, उससे जानकारी लेते हैं, तभी कोई फॉर्म लाते हैं। आप हमारा ऑनलाइन सर्वे कैसे करें, सर्वे क्या है, ये वीडियो भी डाला हुआ है। इस वीडियो के बाद लिंक आपको मिल जाएगा, आप उस वीडियो को देखकर ऑनलाइन सर्वे की सारी जानकारी ले सकते हैं। फिलहाल अभी हम प्रपत्र टू भरने के लिए आपको सिखाएंगे।
यहाँ देखिए ये राजस्व ग्राम लिखा हुआ है। अब आप कहेंगे ये राजस्व ग्राम का मतलब होता है हम जिस गांव में रहते हैं उसका नाम भरेंगे। नहीं, राजस्व ग्राम का मतलब वो भी गांव भी हो सकता है आपका राजस्व ग्राम, लेकिन राजस्व ग्राम का मतलब होता है कि मौजा, आपका जमीन जिस मौजा में है वो भरेंगे। राजस्व ग्राम का दूसरा नाम क्या होता है? मौजा होता है। जिस मौजा में है वो मौजा यहां पर आप भर देंगे। कोई दिक्कत होगा तो आप कमेंट करिएगा। उसके बाद क्या है, थाना संख्या। अब थाना संख्या जो होता है हर एक मौजा में एक या दो थाना भी हो सकते हैं, तो सब थाना का अपना अपना नंबर होता है, तो वो थाना नंबर आपको यहाँ पर भरना है। बिल्कुल गौर से सुनिए और एक ही वीडियो में सब कुछ क्लियर हो जाएगा आपको। ये हल्का नंबर है, ये हल्का नंबर अगर आपको पता नहीं है तो ये मैंडेटरी नहीं है कि आप भरें। अगर आपको जानकारी है तो हल्का नंबर भरिए, अगर नहीं जानकारी है तो बिल्कुल आप छोड़ दीजिए। उसके बाद है पुलिस थाना। आप देखिए उसके बाद क्या है, पुलिस थाना। ये थाना जो है और ये पुलिस थाना दोनों बिल्कुल अलग होता है। ये थाना जो है एक मौजा के अंदर एक दो थाना हो सकते हैं, लेकिन ये जो पुलिस थाना है आपका एक ही होता है। ये पुलिस थाना का नाम आप यहाँ पर भर देंगे। अगर आप पूर्णिया जिला में हैं तो जैसे रुपौली थाना है, मीरगंज है, मान लेते हैं धमदाहा थाना होगा, तो इस तरह से थाना का नाम यहाँ पर भर देंगे। आप लोग समझ ही गए होंगे। अंचल, अंचल तो सब जानते हैं, प्रखंड, ब्लॉक, ये सब अंचल को ही कहते हैं, तो यहाँ पर अंचल का नाम आपको भर देना है, बिल्कुल गलती नहीं करनी है। जिला का नाम आपको यहाँ भरना है। यहाँ तक में अगर कोई दिक्कत हो तो आप हमको कमेंट कीजिएगा। हल्का का मतलब आप समझ ही गए, अगर समझ में नहीं आया तो आप हल्का नंबर नहीं भरिएगा। हल्का के बारे में हम थोड़ा सा आपको बता दें तो कई मौजा को मिलाकर हल्का होता है और कई हल्का को मिलाकर अंचल होता है। ये भी जानकारी जिन लोगों को नहीं है वो भी अब आजकल प्रपत्र टू भरना सिखा रहे हैं। तो चलिए अगले कॉलम के तरफ बढ़ते हैं। अगले कॉलम में क्या है, रैयत का नाम, सह हिस्सेदारों का नाम एवं अंश अगर कोई हो सहित एवं पिता का नाम, इसमें भरना है। अब देखिए जैसे कि जैसे मान लेते हैं रैयत का नाम, कोई आपका खतियानी जमीन है, उस खतियान में चार लोगों का नाम है या दो लोगों का नाम है, मान लेते हैं सौरभ नाम है, तो आप यहां पर भरेंगे सौरभ। और उसके बाद क्या करेंगे, दो लोगों का खतियान में नाम है तो आपका कितना हिस्सा हुआ उसमें, एक बटे दो, तो यहां पर ऐसे लिखेंगे और एक बटे दो लिख देंगे। और एक दूसरा किस अगर नाम है किसी का, मान लेते हैं दूसरे का नाम है रितेश, तो आप यहां पर रितेश भरेंगे।
और वो दो लोग का है तो इसका भी एक बटे दो, कोई दिक्कत नहीं है। ये चीज आपको इसी तरह भरना है। उसके बाद पिता का नाम लिखना है, जो भी पिता का नाम होगा पिता का नाम लिखेंगे। उसके बाद अस्थाई पता, इस कॉलम, ये समझ में आ गया ना? अगर ये समझ में नहीं आया तो आप कमेंट करिएगा, फिर से हम आपको कमेंट बॉक्स में अच्छे से समझा देंगे। लेकिन जितने लोगों का नाम होगा खतियान में उतना बटे एक बटे उतना लिख देना। चार लोग का नाम एक बटे चार, दो लोग का हिस्सा है तो एक बटे दो, जितना अंश होगा वही अंश भाग यहाँ पर जो है आगे में लिखना है। अस्थाई पता है, अस्थाई पता में क्या करना है, ऐसा पता जिस पर कोई भी कागज आपको भेजे कहीं से तो वह आ जाए और आप रिसीव कर पाए, उसी को अस्थाई पता कहते हैं। उसमें आपको ग्राम पोस्ट लिखना है, जैसे ग्राम प्लस पोस्ट। हम ज्यादा समय नहीं लेंगे, हम बस बताते जाएंगे, आप लोग लिखिएगा। लोग वीडियो को व्यू के चलते लंबा करके वीडियो को बहुत ज्यादा हार्ड बना देते हैं, लेकिन नहीं। ग्राम पोस्ट लिखना है, थाना लिखना है, भाया लिखना है, जिला लिखना है, पिन कोड लिखना है, बिहार लिखना है, ये आपका अस्थाई पता हो जाता है। कोई दिक्कत हो तो कमेंट करिएगा। जिस जमीन से संबंधित आप ये बना रहे हैं, ये प्रपत्र टू भर रहे हैं, उसका खाता यहाँ पर भरिएगा। मान लीजिए अठहत्तर खाता है तो अठहत्तर भरिए। फिर खेसरा भरिए, यहाँ पर खेसरा जितना होगा वो खेसरा भरिए। खाता खेसरा। रकबा है, रकबा मतलब कितना जमीन है। लोग रकबा, आजकल के बच्चे रकबा नहीं समझते हैं। रकबा का मतलब होता है, जैसे कहते हैं ना क्या बीघा जमीन है आपको, तो वही होता है रकबा। तो एकड़, ये ए जीरो जो है एकड़ है, डी जीरो डिसमिल होता है। एकड़ और डिसमिल में जैसे दो एकड़ तेरह डिसमिल आपके पास जमीन है तो आप ऐसे लिखेंगे दो पॉइंट एक तीन और दो दीर्घी का जीरो। इसी तरह आप भरेंगे, जितना आपको एकड़ डिसमिल होगा, एकड़ और डिसमिल में जमीन का माप होता है, तो यहां पर आप रकबा भर लेंगे। अब चौहद्दी, इसमें सब लोग गलती करते हैं, ज्यादा लोग गलती करते हैं। अगर आप चौहद्दी गलत भर देंगे तो आपका जो खतियान बनेगा वो बिल्कुल गलत हो जाएगा। चौहद्दी में गलत नहीं करना है, आपको क्या करना है, उत्तर ऐसे लिख देना इसके सामने में, फिर दक्षिण में दो जीरो लिख देना, पूरब में पो पू लिख देना है, और पश्चिम में पो जीरो लिख देना है। उत्तर में अब मान लीजिए इधर रोड है, ईटा रोड है तो ईंट सोलिंग लिखेंगे, पक्की रोड है तो पक्की रोड लिखेंगे, किसी का घर है तो उसका नाम लिखेंगे, स्कूल है तो स्कूल लिखेंगे, तालाब है तो तालाब लिखेंगे, जो भी है उत्तर में वो लिखेंगे, दक्षिण में उसी तरह, पूरब में, पश्चिम में, इसी तरह चौहद्दी भरेंगे। आप जो भर के देंगे वही बन के आएगा, याद रखिएगा। आराम से भरना है, धीरे धीरे भरना है। अब किस्म जमीन, इसके बारे में तो बढ़िया बढ़िया लोगों को जानकारी नहीं है, लेकिन वो प्रपत्र टू भरना सिखाएंगे आपको। अब देखिए, उसको अगर पूछ लीजिएगा कितने किस्म का जमीन होता है तो उसको पता भी नहीं। आजकल कई यूट्यूबर का मैंने वीडियो देखा, किस्म जमीन को देखते ही भाग जाते हैं, लगता है जैसे कि काटने दौड़ रहा है किस्म, क्योंकि उसको ज्ञान ही नहीं है कि जमीन कितना प्रकार का होता है। अभी जैसे हम बताते हैं किस्म जमीन में भीट होता है, धनहर है, चार्ड है, ये सब जो होता है ना जमीन का किस्म होता है। अब ये कैसे जानते हैं कि कोई किस किस्म का है, तो आपका कैसा उपजाऊ जमीन है। जैसे एक फसल होता है किसी में, किसी में दो फसल होता है, किसी में फसल नहीं होता है, तो सब अलग अलग किस्म का जमीन होता है। तो उस हिसाब जैसे एक किस्म मान लेते हैं जमीन में पानी लगा है, फसल नहीं होता है, एक फसल होता है, तो उस तरह से लिखते हैं। धनहर लिखेंगे, धनहर होता है, किस्म होता है, जैसे जमीन का भीट होता है, फिर चार्ड होता है, ये सब जमीन का किस्म है। इसमें क्या होता है ना कि आपको पता होता है कि एक ही एक जमीन एक होगा, एक फसल होगा तो क्या होगा, फिर दो फसल वाले में क्या भरेंगे, ये सब लोग जानते भी नहीं है और आपको प्रपत्र टू भरना सिखाते हैं। अब शेष को छोड़कर लगान, लगान का मतलब होता है वही जब आप रसीद कटाते हैं उसमें जो पैसा लगता है उसको लगान कहते हैं। कितना लगान है आप इसमें लगान भरेंगे। जमाबंदी संख्या यहाँ पर भरेंगे। अब जमाबंदी संख्या किसी को पता ही नहीं होता है कि हमको कहाँ मिलेगा, सब कुछ आपको मिलेगा। आप अपना जब ऑनलाइन रसीद निकालेंगे मोटे अक्षर में आपको लिखा मिल जाएगा ऊपर में जमाबंदी संख्या, वहां से लेंगे जमाबंदी संख्या और इसमें भरेंगे। जैसे इक्कीस सौ तैतीस है, आप भर देंगे इक्कीस सौ तैतीस। अब देखिए क्या है, भूमि पर दावा का आधार यथा उत्तराधिकार, दान, क्रय, बंदोबस्त। अब देखिए भूमि जो होता है आपके पास जो जमीन वो कितना प्रकार का है, कैसे आपको वो जमीन मिला है, मतलब आपका जो उसमें हिस्सा है, अधिकार है, किस स्तर का है, इसी को ये कहते हैं भूमि पर दावा का अधिकार। अब देखिए यथा उत्तराधिकार, जैसे बाप के नाम से है, बेटा का होगा तो उसका उत्तराधिकारी होता है, तो उत्तराधिकार लिखेंगे। यहाँ पर क्या लिखेंगे, उत्तराधिकार। जैसे आपके दादा के नाम से जमीन है तो आप यहाँ पर लिखेंगे उत्तराधिकार, पिताजी के नाम से उत्तराधिकार। अब बहुत लोगों को क्या है, दान में मिला है, भूदान आंदोलन चला था, दान में मिला है, तो आप वहां लिखेंगे दान मिला है। बंदोबस्त कराए हैं आप तो यहाँ लिखेंगे बंदोबस्त। मतलब कोई एक चीज लिखना है, सब कुछ नहीं लिख दीजिएगा। जिस स्तर से आपको जमीन का हिस्सा मिला है, जैसा आपको मिला होगा, आधार जो है दावा का वही आपको यहाँ लिखना है। और उसके बाद ये देखिए अभियुक्ति अगर कोई हो तो लोग बता देगा आपको क्या क्या हो, ये कुछ नहीं है, सब ऑप्शन का कुछ ना कुछ महत्व है। जिसको कुछ नहीं आता है उसके लिए ये कुछ नहीं है, जिसको समझ बूझ आता है उसके लिए ये बहुत बड़ी बात है। बहुत केस में पेंडिंग में जमीन आपका फंसा हुआ है, मान लीजिए आ केस चल रहा है तो क्या लिखिएगा, यहाँ पर केस नंबर आपको भरना है, नहीं तो आपका जमीन का सर्वे नहीं होगा। अगर इस फॉर्म को उसके बाद यहाँ पर देखिए क्या लिखा हुआ है, मैं हम घोषणा करती हूं कि स्वघोषणा में की गई प्रविष्टि मेरी हमारी जानकारी में सही है, स्वघोषणा में किसी गलत प्रविष्टि के लिए हम जवाबदेह हैं। मतलब कि अगर इसमें आप किसी तरह का गलती से फॉर्म भरते हैं, गलत डिटेल देते हैं, तो उसका जिम्मेदारी आप लेंगे। इसलिए ये फॉर्म गलत होने का मतलब है आपका सर्वे गलत हो गया। अगर आपको किसी तरह का अब भी इस फॉर्म को भरने में दिक्कत है तो आप मुझे कमेंट करिए, हम आपको बताएंगे, फिर से बताएंगे, हम आपको हम आपको अपना नंबर देंगे कमेंट में, आप बात कीजिएगा और हम आपके सर्वे में आपका मददगार होंगे। उसके बाद हमारे पास एक और फॉर्म है, वंशावली को लेकर भी चिंता है, तो हम आपको अगले वीडियो में वंशावली के लिए एकदम ऐसे ही डिटेल वीडियो लाएंगे। अगर इसमें कोई तरह का दिक्कत हुआ हो तो आप हमको बताइएगा, वंशावली का भी डिटेल लेंगे। फिलहाल इतना जान लीजिए कि वंशावली के लिए जो लोग दौड़ रहे हैं, सरपंच ऑफिस में चक्कर काट रहे हैं, बीडीओ सीओ मुखिया के यहाँ दौड़ रहे हैं, दौड़ने का कोई जरूरत नहीं, एकदम आसान तरीका से हम बताएंगे। अपना वंशावली अपने से खुद बनाइए और वो वेरीफाइड है, बिल्कुल सही है, उसमें बरगलाने का कोई बात नहीं, किसी को कहीं दौड़ने की जरूरत नहीं है, किसी को पैसा देने की वंशावली के लिए जरूरत नहीं है। बहुत अच्छा चीज है, ऑनलाइन सर्वे है, जमीन का सर्वे है, विशेष सर्वे है, ये बहुत आसान तरीके से हो जाएगा। बस आप लोग गुस्से में नहीं आइएगा, पैनिक नहीं होइएगा, आसान हो, कोई किसी का जमीन नहीं हो पाएगा। पहले प्रपत्र टू को लेकिन आप बहुत बढ़िया से भरिएगा, इसमें गलती मत कीजिएगा। इसी तरह अगला वीडियो हमारा चैनल पर जाकर देखिए। जय हिंद, भारत माता की जय।